What's up Angry Bulls and welcome back to the channel. बड़े दिनों से ना मैं फटाका मूव वाले स्टॉक्स नहीं निकाल रहा था और uh, मैं शेयर भी नहीं कर पा रहा था मिड कैप, तो मेरा ज़्यादा फोकस चल रहा था इंट्राडे पे, ट्रेडिंग पे, फ्यूचर्स, ऑप्शंस, उस तरीके से मैं काफ़ी सारे स्टॉक्स ऑलरेडी मैं शेयर कर चुका हूँ। और रिसेंटली मैंने एक लाइव वीडियो भी करा था जिसमें मैंने बताया था कि कौन-कौन से स्टॉक्स एक अच्छी मूव शॉर्ट टर्म में uh, तैयार हो रहे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है so you can check out the below, I will put the link in the description box. फिलहाल के लिए अ, अभी जिस तरीके की सिचुएशन चल रही है ओवरऑल हमारे कंट्री में, इवन पूरी दुनिया में जो सिचुएशन चल रही है, वहाँ पे कहीं ना कहीं जो रिक्वायरमेंट आती है मेजरली वो फार्मा की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है। यानी फार्मा सेक्टर ओवरऑल अच्छा ग्रो कर रहा है और फार्मा के अंदर काफ़ी सारे अच्छे स्टॉक्स हैं, be it Cadila, Biocon, Sun Pharma, Glenmark, काफ़ी अच्छी कंपनीज हैं जो ओवरऑल ग्रो कर रही हैं। ठीक है, तो एक मिड कैप स्पेस में ऐसा कौन सा स्टॉक है जो अच्छी ग्रोथ दिखा सकता है? Because pharma chart, मैंने फार्मा के बारे में पहले ही बताया था कि फार्मा ओवरऑल एक अच्छे ग्रो मूव के लिए रेडी हो रहा है। अलॉन्ग विद this एक double top pattern weekly basis पे जो इसका एक डबल टॉप पैटर्न था, इवन एक ट्रिपल टॉप पैटर्न था, वो वहां से ब्रेक करने की कोशिश कर चुका है और फर्दर फार्मा ओवरऑल अभी भी स्ट्रांग लगता है। काफी टाइम से एक कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है, बट येस आने वाले लॉन्ग टर्म सिनेरियो में फार्मा एक अच्छी मूव दे सकता है ऊपर की तरफ। सो फार्मा का ही एक ऐसा स्टॉक जो मिड कैप स्पेस में है, uh, कहीं ना कहीं कोविड रिलेटेड एसेंशियल्स भी मैन्युफैक्चर कर रहा है। बाकी चीजें अगर मैं फाइनेंशियल वाइज देखता हूं तो उसके फाइनेंशियल्स भी धीरे धीरे करके अच्छे इंप्रूव हुए हैं। जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो बहुत ही स्टेबल है, ऐसा नहीं है कि प्रमोटर ने बहुत तेजी से माल बाय करा या बहुत तेजी से माल को अपना ऑफलोड कर दिया। तो प्रमोटर होल्डिंग बहुत टाइम से स्टेबल चल रही है। अलॉन्ग विद this company ने जो अपने डेप्ट हैं उनको रिड्यूस करा है, यानी अगर अपने कंपनी लोन्स उतार रही है तो कहीं ना कहीं उससे पता चलता है कि हाँ कंपनी के पास फंडिंग अच्छी आ रही है, कैश फ्लोज अच्छे हैं। तो अगर कंपनी का अपना लोन भी कम होता जा रहा है तो प्रॉफिट्स में कहीं ना कहीं आगे बेनिफिशियल रह गए रहेगा। सो पहले हम कंपनी के साइड पे चलते हैं, उसके बाद फिर मैं टेक्निकल व्यू में बताऊंगा आपको कि क्या उसके एक्चुअली लेवल्स निकल सकते हैं, कौन सा स्टॉक है और क्या उसके टारगेट एक्चुअली निकल सकते हैं, और इन्वेस्टमेंट उसमें जो करनी चाहिए वो लंबे टाइम के लिए करनी चाहिए या फिर शॉर्ट टर्म में उसमें छोटा मोटा कुछ प्रॉफिट लेके निकल जाना चाहिए। सो सबसे पहले हम कंपनी के वेबसाइट पर आते हैं और समझते हैं कि एक्चुअली कंपनी करती क्या है। ठीक है, सो इस कंपनी का नाम है वीनस रेमेडीज। ठीक है, ये कंपनी की साइट पर हूं मैं यहाँ पे। अगर आप देखोगे कि सबसे पहला साइट पे इन्होंने जो बिल्कुल लैंडिंग पेज पे जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है वो कहीं ना कहीं इसने बताया है कि हम एसेंशियल ड्रग्स बना रहे हैं जो कि कोविड पैंडेमिक के लिए बेनिफिशियल हो सकती है। नो मोर में जाते हैं, let's see ये क्या एक्चुअली ऐसा बना रहा है। ये जो कंपनी एक एसेंशियल मेडिसिन मैन्युफैक्चर कर रही है, this is called एनोज़ैपिन। ठीक है, और ये this particular company is one of the major manufacturer and supplier of this particular compound. ठीक है, इसको कहीं ना कहीं इसके यूसेज आते हैं। अब ये बहुत ज़्यादा डिटेल्ड मेडिकल टर्म्स हो जाते हैं, तो आपको थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा कि ये एक्चुअली कहाँ यूटिलाइज हो रही है, किस वजह से यूटिलाइज हो रही है। बट येस, इसका कहीं ना कहीं कोविड रिलेटेड मेडिसिन में इसका यूटिलाइजेशन हो रहा है और कंपनी की बाकी सारी इसके अंदर डिटेल्स मेंशन है, ठीक है। ओवरऑल जो कंपनी है ये इसके अराउंड तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं, बहुत सारे मार्केट ऑथराइजेशंस हैं, प्लस हंड्रेड प्लस पेटेंट्स इसके ग्रांटेड हैं जो अक्रॉस the globe ये लोग अपना इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो रीच ओवरऑल बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है इस पर्टिकुलर कंपनी की। This is Venus Remedies. अब हम आ जाते हैं इसके टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू पे कि टेक्निकली ये किस तरीके से क्या मूव्स दे सकते हैं। सो ये तो होता है एक्चुअली कि जिससे पता चलता है कंपनी आगे ऐसा क्या उसका बिजनेस मॉडल है कि कंपनी आगे चल के ग्रो कर सकती है कि नहीं कर सकती है। बट अभी के लिए हम आ जाते हैं टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जिससे हमें पता चलेगा कि नंबर्स जो एक्चुअली स्टॉक का प्राइस है वो किस तरीके से कहाँ मूव कर सकता है, ठीक है। तो पहले हम आएंगे वीनस रेमेडीज पे, इसका हम एक डेली और वीकली चार्ट, मंथली चार्ट पे एनालाइज करेंगे ताकि हमें पता चले कि एक्चुअली कंपनी किस तरीके से मूव कर सकता है। तो अगर आप इसका एक चार्ट देखो तो इसने नॉन स्टॉप एक मूव देनी शुरू करी थी सेवनटीन रुपीज के आसपास से। ऑब्वियसली वहां अगर लेट से किसी से मिस हो भी गया तो अभी एक्चुअली कंपनी के अंदर क्या पोटेंशियल बचा है। शॉर्ट टर्म चार्ट में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसने एक पोलन फ्लैग बनाया था अराउंड 141 ऑड लेवल्स के आसपास। वो मूव देने के बाद इसने अगेन अभी करंट सिनेरियो में एक फिर से पोलन फ्लैग टाइप का पैटर्न बना रहा है वीकली चार्ट पे, ठीक है। पोलन फ्लैग पैटर्न एक बेसिकली एक बुलिश पैटर्न होता है और एक कंटिन्यूशन पैटर्न होता है। जैसे होता क्या है कि एक स्टॉक एक सडनली अप मूव देने के बाद भाई यहाँ पे बायर्स सडनली बायर्स आए, ठीक है, सेलर्स इतने ज्यादा अग्रेसिव नहीं थे, बायर्स ने अग्रेसिवली अपने स्टॉक को ऊपर लेकर के गए, बट ऊपर ले जाने के बाद एक पर्टिकुलर जोन में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, कंसोलिडेशन हो सकता है, कहीं ना कहीं तो टायर्डनेस आती ही है, ठीक है। वही सेम चीज इसमें भी होती है। टायर्डनेस आने के बाद उसने एक कंसोलिडेट करा और फिर से एक सडनली एक अपनी अच्छी अपमूव दिखाई उसमें, एंड अभी वापस एक कंसोलिडेशन जोन में आने के बाद इसने ब्रेकआउट दिया है अराउंड 329 ऑड लेवल्स के आसपास से। करंट प्राइस जो स्टॉक का चल रहा है this is 350, ठीक है। मैं इसके थोड़ा सा मंथली चार्ट पर आ जाता हूँ, जिससे अभी फिलहाल हमें पता चल रहा है वीकली चार्ट से कि ये पोलन फ्लैग बना रहा है तो एक अपमूव दिखा सकता है। मंथली चार्ट पर ये हमें दिखा रहा है कि पुराना एक हिस्टोरिकल रेजिस्टेंस था, ठीक है, वो कहाँ पे अराउंड ये जोन के आसपास, this is 323, 320, 30 के आसपास एक पुराना हिस्टोरिकल सपोर्ट रेजिस्टेंस था, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए वीकली चार्ट पर वो रेजिस्टेंस ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है विद अ स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम, ऊपर की तरफ यहाँ पर मूव आने की कोशिश मिल रही है, ठीक है।
अगर ये इन्हीं लेवल्स के ऊपर सस्टेन करता है एटलीस्ट मंथली बेसिस पर, तो यहाँ से जो एक्चुअली इसके अपसाइड लेवल्स ओपन हो रहे हैं, दिस वुड बी फॉर, मतलब जो मैं एक्चुअली इसमें टारगेट करूंगा, जो, अ, मेरे लेवल्स आएंगे, this would be for 487, 490 और लेवल्स के आसपास। नीचे की तरफ जो मेरा, अ, रिस्क है, अगर किसी वजह से स्टॉक गिर जाता है और जो मेरा रिस्क लेवल्स आ रहे हैं, अ, प्रैक्टिकली, तो, अ, अगर मेरे को वेट करना चाहिए कि ये वीकली या मंथली क्लोज एटलीस्ट ये नीचे की तरफ 299, 300 के आसपास अगर ब्रेक कर देता है तो ही वहां से एग्जिट लेना चाहिए। बट अगर वो वहां पर सस्टेन कर रहा है और अगर आप पुराना एक, अ, कैंडलस्टिक अगर हम देखते हैं यहाँ पे थर्टी मिनट, अ, सॉरी मंथली चार्ट पे अगर मैं कैंडलस्टिक देखता हूँ तो नीचे आने के बाद इसने वापस, अ, तीन सौ रुपए के आसपास से सडनली बाइंग शुरू करी है, ठीक है। तो हमारा मेजर जो फोकस रहना चाहिए वो तीन सौ रुपए के लेवल्स पे रहना चाहिए। अ, 299, 300 के लेवल्स अगर ये मंथली बेसिस पे ब्रेक कर देता है, यानी जो वहां पर डिमांड जोन थी वो खत्म हो जाएगी और स्टॉक वहां से फॉल करने के चांसेस हो सकते हैं। तो, अ, रिवॉर्ड कितना है ऊपर की तरफ एटलीस्ट 490 का जो मेरा एक्चुअल टारगेट अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो 140 पॉइंट्स, 150 पॉइंट्स का मेरा एक्चुअल टारगेट निकलता है रिवॉर्ड। और नीचे की तरफ जो मेरे डाउन साइड मूव्स हैं दिस इज, uh, 50, 55 पॉइंट्स का जो मेरा रिस्क निकलता है। तो वन इज टू, uh, थ्री का एक अप्रॉक्सीमेटली एक थ्री का वन इज टू थ्री का रिवॉर्ड, uh, इसमें निकल रहा है इस वाले पर्टिकुलर स्टॉक में। तो लेट्स सी किस तरीके से मूव करता है। नीचे की तरफ अगर किसी वजह से, अ, एक्यूमुलेशन जोन्स अगर मिलते हैं तो एक्यूमुलेशन जोन्स इसके एक्चुअली आने चाहिए, अ, 315, 320 रुपए तक। This would be a very good accumulation zone. ऊपर की तरफ जो एक्चुअल लेवल्स ओपन हो जा रहे हैं this would be for 490 और लेवल्स। सो लेट्स सी किस तरीके से परफॉर्म करता है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को हम मिड टर्म कैटेगरी में रखेंगे और मिड टर्म रडार के लिए रखेंगे कि ये, अ, आगे फर्दर किस तरीके से मूव कर सकता है। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। So thank you so much for watching the video and don't forget to hit this subscribe and like button.